प्यारे बच्चों नमस्कार। Gyansindhu Coaching Classes में जुड़ चुके हैं आप अरुणेश कुमार के साथ और आपके ardhvarshik exam चल रहे हैं। कल को इसी पेपर से तमाम क्वेश्चंस फंस सकते हैं। ये एक मानक, मानक से परिपूर्ण पेपर है, यानी मानक पर आधारित है यूपी बोर्ड के। यूपी बोर्ड चाहता है कि ऐसा ही पेपर आपका हाफ ईयरली में हो। वो अलग बात है कि आपके कॉलेज में अलग से पेपर अलग तरीके का दे दिया जाए, लेकिन यहाँ से ढेर सारे क्वेश्चंस फंसने की संभावना है, आप इसे तैयार कर लें। ठीक है, क्लास नौ हिंदी, समय तीन घंटे पंद्रह मिनट का रहता है, पूर्णांक का सत्तर का रहता है। ओएमआर शीट पे बीस प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, है ना। बीस अंक के बीस आपको बहुविकल्पीय प्रश्न करने होंगे जो ओएमआर शीट पर होंगे। वो अलग बात है कि आपके कॉलेज में आपको केवल कॉपी पर ही लिखा दिए जाएं। पचास अंक के वर्णनात्मक प्रश्न होते हैं। तो ये मॉडल पेपर आपको दिया जा रहा है। ardhvarshik pariksha जो अक्टूबर चल रही है, यानी इस वक्त जो परीक्षा आपकी चल रही है उसके लिए ये पेपर मैं बना के लाया हूं। यानी ये पेपर, आ, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए। यहां से तमाम प्रश्न फंस सकते हैं, इसलिए ध्यान से एक एक प्रश्न का उत्तर देख लीजिएगा। शुक्ल युग के निबंधकार कौन हैं? तो शुक्ल युग के निबंधकार हैं आपके आचार्य रामचंद्र शुक्ल। और कफन किस विधा की रचना है? तो कफन एक उपन्यास है। क्या है? सॉरी, कफन एक कहानी है। किसकी कहानी है? मुंशी प्रेमचंद की कहानी है। मुंशी प्रेमचंद ने लिखा है कफन कहानी। दीपदान एकांकी के लेखक कौन हैं? डॉक्टर रामकुमार वर्मा दीपदान एकांकी के लेखक हैं। बात नामक निबंध लेखक कौन है? प्यारे बच्चों, कक्षा नौ के छोटे-छोटे विद्यार्थियों, आपके लिए प्लेलिस्ट, अ, तैयार कर दी है और प्लेलिस्ट में जाकर के आप जो है आप अपना कोर्स पूरा कर सकते हैं, वार्षिक परीक्षा के लिए भी और ardhvarshik के लिए भी। और आपको अगर मॉडल पेपर्स पाने हैं तो मॉडल पेपर डॉट इन्फो पे आपको जाना होगा और जैसे ही आप डॉ-, मॉडल पेपर डॉट इन्फो, अ, लिखते हैं और पहले लिंक पे क्लिक करते हैं गूगल में, तो आपको उस वेबसाइट पे पहुंचा देगा जहां पे UP BOARD क्लास नौ से बारह तमाम मॉडल पेपर्स मिल जाएंगे। प्री बोर्ड, हाफ ईयरली, अर्धवार्षिक यानी जिसे आप बोलते हैं, और वार्षिक सबके मिल जाएंगे। बात नामक निबंध के लेखक कौन है? तो बात पंडित प्रताप नारायण मिश्र का निबंध है। आदिकाल का एक और नाम क्या है? तो वीरगाथा काल आदिकाल का नाम है। अनघ किसकी रचना है? तो अनघ मैथिली शरण गुप्त की रचना है। मगहर में किसकी मृत्यु हुई थी? कबीर दास की मृत्यु हुई थी। हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृग नैनी, हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृग नैनी, तुम देखी सी। ये पूछ रहा है इसमें कौन सा रस है, तो इसमें ए वियोग श्रृंगार है, यानी कि श्रृंगार रस ही आपका रहेगा, लेकिन वियोग श्रृंगार रहेगा। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजीर बिहारी। राम सिया राम सिया राम जय जय राम। इसमें छंद पूछा है तो यह एक चौपाई छंद है। कनक कनक ते सौगुनी, मादकता अधिकाय, वाफाए बौराए जग, वा खाए बौराए। यहाँ पे पूछा है कौन सा अलंकार है, तो यमक अलंकार यहाँ पे है कनक कनक में। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए, आशीर्वाद, आशीर्वाद, आशीर्वाद या आशीर्वाद। तो यहाँ पे आशीर्वाद जो लिखा है ये सही शब्द है। और निम्न में से कौन सा विराम चिन्ह जो है कह रहा है कि अर्ध विराम बोधक यानी अर्ध विराम कहलाता है। तो ये क्या है, ये तो हो गया कॉमा, और कॉमा क्या कहलाता है, ये होता है अल्प विराम। कॉमा क्या है, अल्प विराम है, और ये अर्ध कॉमा है यानी कि अर्ध विराम आप इसको कह सकते हैं। ठीक है, अर्ध विराम आप इसको कह सकते हैं, तो आपका ऑप्शन बी सही होगा। निम्न में से गेहूं का तत्सम गोधूम, पहले भी हम बता चुके हैं गोधूम होता है। आकर्षण का विलोम विकर्षण हो जाएगा। और पावस, पावक का किसका पर्यायवाची है, तो अग्नि का पर्यायवाची है। यथा समय में कौन सा समास है, अव्ययी भाव समास है। जहां पर यथा लग जाता है वहां पे अव्ययी भाव समास हो जाता है। रामौ में विभक्ति एवं वचन बताइए। रामः और रामौ, रामः रामौ रामा, ठीक है, तो रामः और रामौ, यहाँ पे रामौ, तो ये प्रथमा का द्विवचन होगा, ए वाला सही है। महेश का सही संधि विच्छेद क्या होगा, महाधन ईशः महेशः हो जाता है। और गम धातु लट लकार उत्तम पुरुष एक वचन का रूप गच्छामि होगा, क्या हो जाएगा, गच्छामि हो जाएगा। और मोहनः पादेन खंजः अस्ति, इस रेखांकित अंश में कौन सी विभक्ति है, तो तृतीया विभक्ति आपकी मोहन पादेन में हो जाएगी। फिर आपका खंड खा आएगा और खंड खा में आपको गद्यांश दिए जाएंगे, गद्यांश के नीचे तीन प्रश्न होंगे, उनके उत्तर देना होगा। देखो निष्ठा मूर्ति कस्तूरबा से पाठ आया है, काका कालेलकर ने लिखा है, तो ऊपर गद्यांश के पाठ का नाम निष्ठा मूर्ति कस्तूरबा, लेखक काका कालेलकर। और शब्द शास्त्र में निपुण व्यक्तियों को कैसी दुविधा का सामना करना पड़, पड़ता है, तो यहाँ पर देखो लिखा होगा शब्द शास्त्र में निपुण व्यक्तियों को कर्तव्य और अकर्तव्य के बारे में हमेशा सोचना पड़ता है और ऐसी दुविधा उनको परेशान करती रहती है। कर्तव्य और अकर्तव्य की हमेशा दुविधा का सामना करना पड़ता है। कृतनिष्ठ लोगों को कौन सी समस्या परेशान नहीं करती है? कृतनिष्ठ लोगों को कौन सी समस्या परेशान नहीं करती? यानी अपनी कृतनिष्ठा के द्वारा सिखा दिया कि शुद्ध और रोचक साहित्य के पहाड़ों की अपेक्षा कृति का एक कण अधिक मूल्यवान और आपदार होता है। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा गया कृतनिष्ठ लोगों को कौन सी समस्या परेशान नहीं करती है? तो जो लोग कृतनिष्ठ होते हैं उन्हें जो है बड़े बड़े रोचक साहित्य के पहाड़ों को नहीं पढ़ना पड़ता है। आ, मतलब वे लोग जो होते हैं वे शब्द शास्त्र में निपुण होते हैं और ये रोचक साहित्य की पहाड़ों का सामना नहीं करना पड़ता है, उनको एक कण ही उनके लिए अधिक मूल्यवान होता है। ठीक है, तो इस प्रकार आप इसका आंसर। सोनजूही में आज एक पीली कली लगी है। अब ये महादेवी वर्मा का गिल्लू पाठ से लिया गया है, तो पाठ का नाम है गिल्लू, लेखिका महादेवी वर्मा। कौन कंधे पर कूद कर चौंका देता था? तो गिल्लू कंधे पर कूद कर चौंका देता था। प्रस्तुत गद्यांश में लेखिका किसकी बात कर रही है? तो गिलहरी के छोटे से बच्चे की बात कर रही है। और वह किसे खोज रही हैं? वह गिल्लू को खोज रही हैं। है बिखेर देती वसुंधरा मोती सबके सोने पर, रवि बटोर लेता है उनको सदा सवेरा होने पर। और विराम दायिनी अपनी संध्या को दे जाता है, शून्य श्याम तनु जिससे उसका नया रूप झलकाता है, नया रूप झलकाता है। चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थीं जल थल में, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई थी अवनी और अंबर तल में। ये आप पाठ समझ गए होंगे। प्रस्तुत पंक्तियों का संदर्भ लिखिए तो आप क्या लिखेंगे? प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक के काव्य खंड के आ, कौन सा पंचवटी नामक शीर्षक से उद्धृत है और इसके रचयिता श्री मैथिली चरण गुप्त जी हैं। और प्रातः होने पर मोतियों को कौन बटोर कर रख लेता है? तो प्रातः होने पर सूर्य रख लेता है।
और प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? शून्य श्याम में अनुप्रास अलंकार है, ठीक है, शून्य श्याम में और रूपक अलंकार है। मोती, मोती मतलब आँसू रूपी, वो ओस रूपी मोती, तो यहाँ पर रूपक और अनुप्रास दोनों अलंकार आपके हैं, ठीक है, रूपक अनुप्रास दोनों अलंकार हैं। एक इसमें करना होगा, एक पद्यांश के उत्तर और एक गद्यांश का देना होगा। टूटे सुजन मनाइए जो टूटे सौ बार, रहीमन फिर फिर पोइए टूटे मुक्ताहार। रहीम दास जी कहते हैं जो व्यक्ति टूट जाते हैं, अगर सज्जन होते हैं, रूठ जाते हैं, टूट जाते हैं, तो उनको मनाते रहने चाहिए, चाहे वो सौ बार क्यों ना रूठ जाएं। और रहीम दास जी कहते हैं कि बार बार पोइए मतलब हमको बार बार पोहना चाहिए, बार बार टूटे हुए मोतियों के हार जिस प्रकार हम बार बार एक जगह इकट्ठा करते हैं, संयुक्त करते हैं, जोड़ते हैं, उसी प्रकार अगर कोई सज्जन व्यक्ति है वो मोतियों के हार के समान होता है और उसे हमें हमेशा बार बार मनाना चाहिए। टूटे सुजन मनाइए, इसका आशय क्या है तो हमने अभी बताया आपको। मोतियों का हार टूट जाने पर उन्हें बार बार क्यों पिराया जा, पिरोया जाता है? क्योंकि मोतियां जो होती हैं वो कीमती होती हैं। ठीक उसी प्रकार जैसे क्या, जैसे सज्जन व्यक्ति कीमती होते हैं। फिर फिर आप फिर फिर आ जाने से यहाँ पर देखो फिर फिर दो बार आया है, इसलिए पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। कौन सा है? पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, ठीक है। और निम्न में से संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित अनुवाद करना होगा। आप संस्कृत गद्यांश आपके आएंगे, आप चाहे संस्कृत के एक गद्यांश का आप एक गद्यांश का अनुवाद करेंगे और एक पद्यांश का अनुवाद करेंगे। तो यहाँ पर जो है आपको पढ़ा चुके हैं, तो ये चैप्टर में आप देख लीजिएगा, ठीक है। और फिर आपका आएगा दीपदान एकांकी। दीपदान एकांकी या लक्ष्मी का स्वागत एकांकी के कथा संगठन पर विचार प्रकट कीजिए। लक्ष्मी का स्वागत एकांकी के प्रमुख पात्र का चरित्र चित्रण कीजिएगा। फिर आपको एक जीवन परिचय आना है, तो जीवन परिचय यही तीन याद कर लो, बस आपके अर्धवार्षिक में कंप्लीट हो जाएंगे, प्रेमचंद, महादेवी और हजारी प्रसाद। और फिर इसमें देखिएगा जीवन परिचय देते हो तो कबीर, मीरा और जयशंकर प्रसाद ये भी इंपॉर्टेंट हैं। फिर एक श्लोक जरूर याद कर लेना, दो नंबर में आपका एक श्लोक आएगा। फिर दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में देना होगा। श्री कृष्ण पितुः कः आसीत, श्री कृष्ण के पिता कौन थे बताओ? वासुदेव इनके पिता थे, वसुदेव इनके पिता थे।
ठीक है, रामकृष्ण एकः विलक्षणः पुरुषः आसीत्, इसका उत्तर ये हो जाएगा। रामः कस्मिन् वंशे उत्पन्नः जातः? तो रामः इक्ष्वाकु वंशे उत्पन्नः जाता या रघुवंशे। असतो मा सदगमय, तो असो मा यहाँ पर सद आप भरेंगे, ठीक है। फिर आपके मुहावरे और लोकोक्तियाँ आएंगे, जैसे ईद का चांद होना, बहुत दिन बाद दिखना, एक साल बहुत समय बाद दिखना, आंखों का तारा होना, अत्यधिक प्यारा होना, ऊंट के मुंह में जीरा होना, अत्यधिक कम वस्तु, मान न मान मैं तेरा मेहमान, जबरदस्ती गले पड़ना। फिर दो वाक्यों का संस्कृत अनुवाद, वह जाता है सह गच्छति लिख देंगे, राम घर में नहीं है, रामः गृहे नास्ति। और शुल्क मुक्ति है तो एक प्रधानाचार्य को पत्र लिखना है और प्रधानाचार्य को ही एक पत्र लिखना है जिसमें दो दिन का अवकाश आकस्मिक मांगा गया हो, वो तो आप रोज लिखते ही होंगे, कोई टेंशन नहीं। तो इस प्रकार आप ardhvarshik paper की तैयारी कर लीजिए और पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, सारे चैप्टर्स आप शुरुआत के कम से कम तीन तीन चैप्टर जरूर तैयार कर लीजिए, ताकि अर्धवार्षिक में आप कम से कम इतना कराएं कि आपके नंबर अच्छे खासे आ जाएं। तीन चार चैप्टर, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा, फिफ्टी परसेंट तो वैसे पढ़ना है अर्धवार्षिक तक, बाकी आप जो है अगर तीन तीन चार चार पार्ट पढ़ लेते हैं तो भी हो जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया।